ना किसी खान का साथ, ना ही कोई कपूर है इसमें। फिर भी इस फिल्म ने 200 करोड़ का कारोबार किया है। अकेले अपने दम पर एक हीरोइन ने इस मूवी को कामयाबी दिलाई है। इस फिल्म का नाम है the kerala story और जिस हीरोइन के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका नाम है adah sharma। Adah sharma पिछले 10 सालों से बॉलीवुड में काम कर रही हैं। इनका असली नाम है चामुंडेश्वरी अय्यर। हालांकि इंडस्ट्री में आते ही चामुंडेश्वरी ने अपना नाम चेंज करके adah sharma रख लिया, क्योंकि ये नाम उनको बोलने में दिक्कत आ रही थी। उनको लग रहा था कि इंडस्ट्री में ये नाम काम नहीं करेगा, जिसके बाद उन्होंने अपना नाम चेंज कर लिया। हाल ही में इनकी फिल्म आई है the kerala story. काफ़ी विवादों के बाद इस फिल्म ने आखिरकार 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। आपको बता दें कि इस फिल्म को लेकर काफ़ी विवाद खड़े हुए। इसमें, इस फिल्म के जरिए ये दिखाने का आरोप है कि जो एक समुदाय है वो लोगों से नफरत करता है, एक समुदाय के प्रति नफरत को दिखाया गया है। हालांकि इस फिल्म के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और एक्ट्रेस ने इसका खंडन किया। उन्होंने कहा कि जो सच है वही दिखाया गया है। बहरहाल हम बात कर रहे हैं एक्ट्रेस adah sharma के बारे में, जो कि इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में चल रही हैं। हर जगह उनकी फिल्म की वजह से उनके नाम का डंका बज रहा है। इससे पहले भी adah sharma ने कई मूवीज में काम करी हैं, लेकिन हालिया जो रिलीज इनकी फिल्म है the kerala story, इसकी वजह से इनका नाम काफ़ी सुर्खियों में है। ये फिल्म 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है, जिसके बाद adah sharma इस फिल्म की कामयाबी को एंजॉय कर रही हैं। लेकिन इनकी कामयाबी के जश्न के बीच एक ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर adah sharma के होश उड़ गए। वो इन दिनों मुश्किलों से घिर गई हैं। क्या है वो खबर, हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल हाल ही में adah sharma का कॉन्टैक्ट डिटेल्स सोशल मीडिया पर किसी ने वायरल कर दिया, जिसके बाद से पर्सनल डिटेल जो adah sharma के थे वो हर जगह वायरल हो गए। लाखों लोगों तक adah sharma के पर्सनल डिटेल्स पहुंच चुके थे, जिसके बाद उन्हें जान से मारने की धमकियां मिल रही हैं। उन, हालांकि इससे पहले भी जब, जब the kerala story release हुई उस दौरान भी adah sharma को जान से मारने की धमकियां मिल रही थी। लेकिन अब जब ये खबर सामने आई है कि adah sharma का जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो किसी ने सोशल मीडिया पे लीक कर दिए हैं, इसके साथ ही इस यूज़र ने ये भी धमकी दी है कि आगे भी वो adah sharma का, अ, पर्सनल डिटेल्स जो हैं वो सोशल मीडिया पर वायरल कर देगा। ये जो आरोपी है जिसका नाम है झामुंडा बोलते, इसी ने सोशल मीडिया पर adah sharma के पर्सनल डिटेल्स शेयर किए हैं। इस पर आरोप है कि इसने पर्सनल डिटेल्स शेयर करने के बाद अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर दिया। इससे पहले adah sharma को इस बात की भनक भी लगती। adah sharma को कुछ खबर नहीं थी और उनका पर्सनल डिटेल्स हर जगह पहुंच चुका था, जिसके बाद उनकी मुश्किलें शुरू हो गई। हर जगह से उन्हें फ़ोन कॉल्स आने लग गए, उन्हें धमकी भरे फ़ोन आ रहे हैं कि उन्हें जान से मार दिया जाएगा। लेकिन मुश्किल की इस घड़ी में adah sharma अकेली नहीं है। सोशल मीडिया पर कई लोगों ने adah sharma का साथ दिया है। उन्होंने डिमांड की है कि जो ये जो यूज़र है इसके खिलाफ जांच होनी चाहिए, इसके खिलाफ केस होनी चाहिए।
और इसको अरेस्ट करना चाहिए। हालांकि अभी तक इस केस में क्या हुआ है अभी तक ये खबर सामने नहीं आई है, लेकिन adah sharma का ये जो आरोपी है इसका अकाउंट डीएक्टिवेट हो चुका है। लेकिन इसने जो धमकी दी है उसने एक्ट्रेस के होश उड़ा दिए हैं। उसने धमकी दी है कि adah sharma के आगे भी वो पर्सनल डिटेल्स लोगों के साथ शेयर करेगा। हालांकि ये कोई पहली बार नहीं है जब adah sharma से जुड़ी कोई कंट्रोवर्सी सामने आई है। इससे पहले साल 2022 में adah sharma ने एक वीडियो पोस्ट किया था जो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हुआ था। इस वीडियो में adah sharma एक गार्ड के साथ नाचती हुई दिखाई दे रही हैं, जिसके हालांकि ये गार्ड एक जगह खड़ा हुआ है और adah sharma इसके आसपास नाच रही हैं, जिसके बाद लोगों ने उन्हें काफ़ी ट्रोल किया, उन्हें काफ़ी खरी खोटी सुनाई कि उन्होंने उस गार्ड का अपमान किया है। इसके बाद adah sharma से जुड़ी एक और कंट्रोवर्सी सामने आई जब adah sharma ने कचरे के डिब्बे के सामने खड़े होकर डांस करते हुए एक वीडियो बनाया और, और उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर काफ़ी लोगों ने उन्हें ट्रोल किया। उन्होंने कहा कि ये काफ़ी गंभीर मुद्दा है, adah sharma इसका मजाक बना रही हैं, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। उन्हें कई लोगों ने खरी खोटी सुनाई और अपमानजनक बातें कही। adah sharma से जुड़ी एक और कंट्रोवर्सी है जिसने, अ, लोगों का ध्यान अपनी ओर काफ़ी खींचा था। उस टाइम, अ, जो इंडस्ट्री के महान गायक हैं बप्पी, बप्पी दा, उनका निधन ही हुआ था कि उसके कुछ टाइम के बाद ही adah sharma ने सोशल मीडिया पर एक फ़ोटो डाली थी जिसमें एक साइड पर बप्पी दा थे, एक साइड पर adah sharma। दोनों ने हाथों में एक रिंग पहनी हुई थी, जिस-, जहां पर adah sharma ने एक कैप्शन में लिखा कि बेहतर किसने पहना है। जाहिर है adah sharma खुद को बप्पी लहरी से कंपेयर कर रही थी, जिस पे यूजर्स भड़क गए और उन्होंने कहा कि बप्पी लहरी का अपमान किया है adah sharma ने। जिसके बाद उन्होंने भड़कते हुए कहा कि वो तो मर चुके हैं, लेकिन आपने मरने के बाद भी अपने आप को इस तरीके से प्रेजेंट क्यों कर रही हैं। अदा की इस हरकत की वजह से बप्पी दा का अपमान हुआ। आपको बता दें कि बप्पी लहरी को सोने के गहने पहनने का बेहद ही शौक था। पिछले साल ही उनकी डेथ हो गई, जिसके बाद adah sharma को इसी वजह से काफ़ी ट्रोल किया गया। फिलहाल तो adah sharma की ये जो न्यूज़ है उसके बारे में सोशल मीडिया पे काफ़ी तरह की बातें हो रही हैं। लोग मांग कर रहे हैं कि उस झामुंडा जो झामुंडा बोलते हैं उसके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाना चाहिए। अब देखना ये है कि पुलिस इस पर क्या कार्रवाई करती है और और adah sharma की मुश्किलें कब खत्म होती हैं। फिलहाल तो adah sharma के इस अपराधी जो कि ये कैमरे के पीछे छिपा हुआ है, इसके खिलाफ पुलिस ने केस तो दर्ज कर लिया है, लेकिन अभी इसका कुछ अता पता नहीं है। पुलिस इसकी तलाश में जुटी हुई है। इसकी गिरफ्तारी के बाद ही पता चल पाएगा कि आखिर इसने adah sharma के साथ ऐसा क्यों किया, क्योंकि केरला स्टोरी रिलीज होने के बाद ला-, कई लोगों ने adah sharma को जान से मारने की धमकी दी है। क्या ये जो व्यक्ति है उन्हीं में से एक है? ये तो इसकी गिरफ्तारी के बाद ही साफ हो पाएगा। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि इस बारे में आपका क्या कहना है।